विनोद, दोधारी तलवार तो है यह, ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ाई, इमानदारी की लड़ाई है, एक तरफा है, हमाम में सभी नंगे हैं, जनता के भरोसे पर टिकेगी यह जाकर लड़ाई? देखिए, संधी बाई, यह कहना बड़ा सरली करन है कि हमाम में सभी नंगे हैं, मुझे लगता है कि जो सारा मामला सामने आया है, चाहे वो दिल्ली का शाराब घुटाला हो, चाहे एलेक्ट्रोल वांट्स का मुद्दा हो, और चाहे जो संजे सिंग ने आवी यह 35 कंपनियों का जो बताया कि इनो ने इतना दावा किया है, जिसका बास्पेई ने बड़े खुबसूर्ती से जवाब दे दिया, बीजेपी वाले भी जवाब नहीं दे पाते, जैसे बास्पेई जिन दिया, मुझे लगता है, फैक्स तो तथ्य तो समने आ गए है, अब इन तथ्यों मे कि वाकई एक, चुकि इतना गंभीर मामला है ये, कि कोई बड़ी कमिटी बना करके निश्पक्ष जांच होनी चाहिए, और चाहे सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर करें उसको, और उसमें सब केसे को लेना चाहिए, जो बिपक्ष परारों पर उनको भी ले, और जो सत्ता पक्ष जो अब है. आप अपने पने मुझा का का से कहा, आप तीवी पर आगया आपने बोल दिया संजेशिंग ने, या मनुझा ने बोल दिया या और लोग बोल देंगे. सवालत जनता के बीच कब जाएंगे क्या जनता के बीच कभी गई इस मुद्ध को लेके अभी अलेक्टरोल बांड का मुद्धा ऐसा है क्या गाउं गाउं पहुच गया मुझे तो नहीं लगता अभी लोगों को पहुचा होगा अभी तो हम टीबी में बैस करें आपने कई बार लगातार शो किया तो थोड़ा बहुत पहुचा ये विपक्ष की जिम्मेदारी है कि अगर उनको लगता है कि देश में कई ब्रश्टाचार हुआ है सत्ता के सनक्षण में अगर लगता है तो उसको जन्ता के बीच में ले जाएं और अब तो इससे पढ़िया मुद्दा के बीच में बीजेपी ने तो 1989 में भी किया राजी गांधी वाला जो मामला बोफुर्स वाला था 1974 में गांधी खिलाब ब्रश्टाचार कोई मुद्दा नहीं था सॉलिड खाली हो मशीन दी के दूर रूपयों का मुद्दा था विच्पालकपूर वाला और जब उन पे लावा हाई कोड़ ने उनको जो है उनकी पधानमन पत्री पत्से उनकी चुनाव कोई था रहा है और यह तो बहुत बढ़या मौका है चुनाव का मौका है नहीं तो ऐसा लगेगा शूट एंस्कूट भी हो रहा है कि दावा किया और निकल लिए तो वो नहीं चलेगा अगर आपको वाकई इस मुद्दे पर लगदा है और सरकार को आप झेड़ने बात कर रहा है तो चनता को समझा रहे है तो परनी बात कर रहे है उपुरानी सुनारा व्हजना है प荷्आलि तरीके से सोतनी गोल ओर ने जा रहा ऑए उट ने जो पहलत आश्ञा है और ढराहूल गांदी का हाटन सुना हुए अकेली लड़ाई लड़ती भी दिखाई दे रही आम आदमी पाटी 31 मार्च को चलिए राम लिला मैदान में सब आ गए ममता नहीं आई एमके स्टालिन तो खेर कहीं चुनावी सबाओं में मसरूफ थे पर सबको साथ हाने की भी जरूरत है लड़ाई लड़ी जाएगी लड़ाई तभी लड़ पाएंगे वरना प्रदान मंद्री मोदी अपनी क्रेडिबिलिटी के सारे ब्रस्टाचार की लड़ाई की नजीय अपार्ग ले जाएंगे देखें विपखष को अपनी साख साबित करनी होगी अपनी एक जुठता पढ़ानी होगी और कम से कम भरस्टाचार देसे मुद्धे पर जिसमें उसके तमाम नेताओं पर आरोप लगे जो उसका कहना है कि गलत तरीके लगाए जा रहा है अगर वह वाकई उस चीज को जनता के बीच में एक जुठ तरीके दिल कि सरकार पर आरो ब्रस्टा चार का लगता था इसमार सरकार भी पक ह्ष पर लगा लगा रही है उल पहले भी लगंड़ें ईसलियह कोशिस हुई है नेकरी K2 में हवाला का मामला खोल के सारे विपेट Քर लिए था तो हुआ लेकिन वारनं terror को फाहदा हुआ नवासी में विपक्ष को फाइदा हुआ और च्यानमें विपक्ष को फाइदा हुआ अब ये मौदूदा विपक्ष किया उस तरह से तो फाइदा और नुक्सान की भी बात है कि आज जनता यही मान करके चलती है कि ये सारे चोर एक जगाई कटा हो गया है जो अभी विनोद अगनिहोत्री जी ने कहा प्रधान मंत्री ने जो मुद्दा उठेदी हैसियत होती इन विपक्ष नेताओं की तो भरष्टाचार का मुद्दा ये जनता तक ले जाते लेकिन जनता तक प्रधान मंत्री ले जा रहे हैं विपक्ष के खिलाफ ये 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 अंतर है ये अंतर है आदमे ये अंतर मानते हैं सलमान 30 स्क्रीन पर ये ये जो देखे आप बात कर रहें लेकिन हम जो हैं हम लोगों के पास ले जा रहे हैं दो बड़ी बड़ी यात्रा आएं गही हैं लेकि आप शाहिद नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि मीडिया काफी सारी चीज़े रिपोर्ट नहीं करता है मैं आपको बता तो संदीब जी इस वक्त मैं आपने जमो कश्मीर की बात बताता हूँ जमो और उदमपूर में जो बीजेपी के गर्म आने जाते थे वहाँ पे इस वक्त कांग्रेस इनके साथ ऐसी टकर में है कि उदमपूर में आपकी जितिंदर सिंग्स हारने वाले है इलेक्शन जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साज़िश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे